अगर आपके पास भी मेरी तरह रात में तीन चार रोटियां तो बची जाती हैं तो बस उसे मिक्सी में डालकर बना लो उसके बहुत ही टेस्टी सी ये मिठाई जो कि दिवाली के मौके पर आप बना के रख सकते हो या आप इसे नॉर्मली भी बनाना चाहो तो एंजॉय कर लो। बहुत टेस्टी और बहुत डिलीशियस ये मिठाई बनती है। तो यहाँ पर मेरे पास रात में तीन से चार रोटियां बच गई। अब मेरे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसका क्या करूँ। तो कुछ मेरे दिमाग की घंटी बजी और लगा कि इससे कुछ नया ट्राई किया जाए। तो मैंने कहा चलो बनाते हैं। तो सोचा इसकी Recipe आपके साथ शेयर कर दी जाए। Recipe अगर आज की अच्छी लगती है या थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगती है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because आप लोग वीडियो देखते हो पर चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो। प्लीज़ जल्दी से टेन के सब्सक्राइबर करा दीजिए वीडियो को लाइक करके, और चैनल पर जितने भी मेरे व्यूअर्स नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी आपसे बहुत ही दिल से रिक्वेस्ट है। और इसके आपको छोटे छोटे से टुकड़े कर लेने हैं। मैं आपके लिए डेली एक यूनिक सी वीडियो लेकर आती हूँ जो आप सभी के लिए काफ़ी काफ़ी हेल्पफुल होती है। इसके छोटे छोटे से पहले टुकड़े तोड़ लेने हैं इस तरह से, और उसके बाद आपने क्या करना है, इसका बनाना है एक फाइन सा पाउडर। पाउडर बनाने के लिए आपने मिक्सिंग जार ले लेना है जिसमें आपने ये रोटी के टुकड़े ऐड कर देने हैं। फ्रेंड्स, ये रोटी से बनने वाली मिठाई है, इसको खाने के बाद आप बिल्कुल भी पता नहीं लगा पाओगे कि आपने इसे रोटी से बनाया है। तो देखिए सारा का सारा रोटी का पाउडर हमने यहाँ पर बना के तैयार कर लिया है और इसमें हमने कुछ भी ऐड नहीं किया एक्स्ट्रा। घर में रखी चीज़ों से आप बना सकते हो इसे बहुत आसानी से। ना हमने इसमें मिल्क पाउडर डाला है, ना ही खोया या मावा, कुछ भी नहीं ऐड किया है। अब बस आपने इसमें ले लेना है एक छोटा सा कप दूध जो कि 50 एम एल होगा, एक चम्मच देसी घी। इससे जो हमारी मिठाई है इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। अच्छे से देसी घी में आपने इसे मिक्स कर लेना है दूध के साथ। अब दूध में आपको हल्का सा जब बॉयल आना शुरू हो जाएगा तब तक आपने इसे पका लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दूध में हल्का हल्का सा बॉयल आ रहा है। तो जो रोटी वाला पाउडर है हम इसमें ऐड करेंगे। आंच को कम कर दें और धीमी धीमी आंच में आपको इन दोनों चीज़ों को मिक्स करते जाना है। इस तरह से इतना मिक्स करना है कि एक जगह पर इकट्ठा सी हो जाएगी जब तक आपने इसे मिक्स करना है। और फिर आपको लगेगा कि यह बिल्कुल एक डो सा बन चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल एक डो की शक्ल में आ चुकी है। जो रोटी का पाउडर था दूध के साथ अच्छे से पक चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपको थोड़ा भी ड्राइनेस लगती है तो आप इसमें थोड़ा दूध ऐड कर सकते हो। इसी तरह से अच्छे से एकदम सॉफ्ट सा, जैसे हम gulab jamun के लिए डो लगाते हैं ना, सेम वैसे ही डो आपने सॉफ्ट सा लगाना है। सख्त डो नहीं होना चाहिए, एकदम सॉफ्ट सा होना चाहिए। ये देखिए नरम सा डो आपने इसका लगाना है इस तरह से।
जब हल्का सा ये गुनगुना सा रह जाएगा तभी आपने इसको यूज़ करना है। अभी इसे ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। मीनवाइल यहाँ पर हम बनाएंगे इसकी चाशनी। एक बर्तन में हम पानी ले लेंगे और इसे आज हम शुगर फ्री बना रहे हैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर स्टीविया यूज़ किया है, जो कि नीली चीनी। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा स्टीविया है। अगर आप वेट लॉस पर हो तो आपके लिए ये हाईली रिकमेंडेड है। बहुत ही अच्छे इसके बेनिफिट्स हैं और आप गिल्ट फ्री शुगर की चीज़ें भी इंजॉय कर सकते हो बहुत ही आसानी से। वन बाई फोर्थ कप मैंने इसमें स्टीविया ऐड किया है और साथ ही इसमें दो इलायची डाल दी है फ्लेवर के लिए। दो से तीन केसर के स्ट्रैंड ऐड कर दूंगी, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसे हम मिक्स करेंगे। इसे इतना पकाना है कि ये एकदम चिपचिपी सी हो जाए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं हो पाएगी क्योंकि हमने इसमें स्टीविया यूज़ किया है। पाँच मिनट तक बस आपने पका लेना है इसमें। पाँच मिनट तक जब ये अच्छे से उबल जाएगी तब आपने गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। और जो रोटी वाला मिक्सचर था वो अब ठंडा हो चुका है फ्रेंड्स, तो अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करके चिकना कर लेना है। देख सकते हैं, लग नहीं रहा है कि ये हमने रोटी से बनाया है बिना मिल्क पाउडर के। अब इसमें हम थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालेंगे, जिससे जो हमारी मिठाई है काफ़ी नरम और सॉफ्ट बनेगी। आपने बेकिंग पाउडर डालना है, बेकिंग सोडे का इस्तेमाल नहीं करना है। तो यहाँ पर तकरीबन मैंने one by four teaspoon baking powder add किया है। अगर आप बिना बेकिंग पाउडर के भी बनाना चाहें फ्रेंड्स तो बन जाती है मिठाई, बहुत ही आसानी से बनती है और जिसे भी आप खिलाएंगे वो पता नहीं लगा सकता है आपने इसे किस तरह बनाया है। और ये लो कॉस्ट Recipe है। अगर आप इसे त्यौहार के टाइम पे बनाना चाहते हैं ना तो आप बना सकते हो। एक बार ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा उसके बाद मुझे। और इसके देखिए अब हम दो हिस्से करेंगे और उसके बाद जितना बड़ा साइज़ को आपको मिठाई का रखना है उतना बड़ा साइज़ के आपने बॉल्स कट कर लेने हैं। मैं मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, इसलिए मैंने मीडियम साइज़ के बॉल्स यहाँ पे कट कर लिए हैं। और इसे हाथों पर रख के अच्छे से फ्लैटन करेंगे और इसे सिलेंडर शेप देंगे। आप इसे राउंड शेप का भी बना सकते हैं, छोटे-छोटे शेप में आप gulab jamun की तरह भी बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक एक करके मैंने सारे के सारे पीसेस तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम देसी घी में बनाएंगे, जिससे मिठाई का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। धीमी आंच पे गरम कर लें, उसके बाद आंच को तेज कर दें। इसे बहुत ज़्यादा धीमी आंच पे नहीं पकाना है फ्रेंड्स। पहले जब आप इसे डालें आंच को तेज कर दें थोड़ा। जैसे ये हल्के से फॉर्म होते हैं फिर आपने आंच को कम कर देना, जिससे ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप कम आंच में डालते हैं तो ये इसके बिखरने का भी डर रहता है, इसलिए आप थोड़ा सा पोर्शन पहले डाल के चेक कर लें, उसके बाद ही बाकी फ्राई करें। तो देखिए गोल्डन हो जाने तक मैंने इसे फ्राई कर लिया है।
इसे किसी झारे पर निकाल लेंगे, एक्सेस जो घी है वो सब निकल जाएगा। और गर्मा गर्म जो ये मिठाई है हम इस चाशनी में ऐड कर देंगे और इसे आपने रखना नहीं है बिल्कुल भी, सिर्फ 10 मिनट के लिए ही छोड़ना है। बहुत जल्दी ये मिठाई तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। 10 मिनट तक आपने इसे कवर करना है और कवर करके छोड़ देना है। और 10 मिनट बाद जब आप इसे देखेंगे तो आपकी डिलीशियस सी जो रोटी की मिठाई है बनके तैयार हो जाएगी। आप इसे गिल्ट फ्री एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि हमने इसमें चीनी भी नहीं डाली है। तो हुआ ना सोने पे सुहागा, एक तो रोटी से बनाई है, जो हमारी बची हुई चीज़ थी वो भी यूज़ हो जाती है और साथ ही हमने इसमें चीनी का ऐड भी नहीं, इस्तेमाल भी नहीं किया है, जिससे ये जो Recipe है वो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाती है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ ट्राई कीजिएगा इस Recipe को आने वाले।